सीखाँ युत्ते हो मखण पकोणा सीखाँ युत्ते हो मखण पकोणा ये दादायोखा कमें वो बच्डे दे के दीन बच्चोना मेरे सखी हुसैन तकमें वो बच्चडे दे के दीन बच्चोना मेरे सखी हुसैन दकमें वो ताकत हुं देया जोर निलाया वो बैठे मन रजाई वो ताकत हुं देया जोर निलाया वो पैठे मन रजाई वे पानी बाजों हो प्यासे तुर गए वो दीन दुनी दे साई इस सदा बहार दिमी इस पाके सदा बहार दिमी इस पाके अते कदें खिजाना यावे मुमन फैसे हजाना ताई ओए हर फुका पल खावे नरे तक्बीर नरे रिसालत नरे रिसालत नरे हैदरी नरे हैदरी नरे तहकीक मैफल मिलाद मुस्तफ़ा प्यारे अंदाद के साथ अपनी हाजरी पे शुर्मा रही थी आबिद मुस्मी साहिब तो उनकी तबियत के हवाले से वो बैठनी इतना सकते तो आप दोस्तों थोड़ा सा रस्ता दे दी के उन्होंने जाना है अलापाक आपके जोग उस्लामत रखे सारे हदराद नक्षे पा चाहिए मेरी आँखों को हस्रत है दीदार की या नबी आपका जल्वा हक नुमा चाहिए हशर में पूछा खुदा ने अगर ऐ बोल गुनागार तुझे क्या चाहिए मैं तो यू अर्व करूंगा इस करम के सिवा और क्या चाहिए हू नबी का गड़ा और क्या चाहिए दीन दुनिया मिली आपके वैद से इससे बढ़कर वला और क्या चाहिए हग का एलान है हग का एलान है अपने बंदों पे ये दे दिया मुस्तफा और क्या चाहिए नात पढ़ते हैं जो नात सुनते हैं जो बख्ष देगा हुदा और क्या चाहिए और तेरे हाथों में दामन मुहंबत का है ऐ सदीकी बता और क्या चाहिए कि दिल अकीदत के सजदों को बेताब है या नभी आपका या नभी आपका या नभी आपका जल्वा हक नुमा चाहिए हशर में पूछा भुदाने अगर आपूल गुनागार तुझे क्या चाहिए मार्च करूगा मुहला तेरी अता की कसम मुस्तफा चाहिए मुस्तफा चाहिए उसी के सब्कार की बाते करने के लिदावत देता हूँ माद में लबी फादल जलील हद्द अलाव उलाना मेरी मुराद जनाब जायद सुल्तानी साहिब को का पाएं आपने इल्मी नुरानी वजदानी हताव से हमारे कुलब और वजान अगर फरमाएं जनाब जायद सुल्तानी साहिब नारे तकवीर नारे तकवीर नारे रिसालत नारे रिसालत नारे रिसालत नारे हैदर दुरुदे पाक पढ़िए या रसूल अल्लाव वसलम अलेका या हभीम अल्लाव मेरे नभी की जात को जो जानते नहीं मेरे नभी की जात को जो मानते नहीं वो जान ले के हम भी उने जानते नहीं जिनको ना हुई मेरे हुसेन की पहचा जिनको ना हुई मेरे हुसेन की मेरे नभी को भी पहचानते नहीं वो जान ले के हम भी उने जानते नहीं और आखरी शेर है